देहरादूर में वीके प्रोडक्शन के बैनर तले बनी एवं शेखर जहां के निर्देशन में बनी फिल्म लीडिल बेबी का ट्रेलर रिलीज किया गया इस फिल्म की विशेशता ये है कि इस फिल्म का फिल्मांकन पूरी तरह से उतराखंट की खूबसूरत लोकेशन्स पर किया गया साथ ही इस फिल्म में 90 प्रतिशत का लाकान उतराखंट से हैं ये फिल्म पिता और बेटी के रिष्टे पर बनी हुई एक खुब सुरत फिल्म है जिसमें पिता के किरदार में प्रियांशु चर्क और बेटी के किरदार में गुलनाज सिंगापूरिया नजर आएंगी फिल्म के निर्माता रिंकु सिंग और निर्देशक शेखर एस जा हैं। इस मौके पर केबिनेट मंत्री धन सिंगरावत, मेर सुनिल उन्याल गामा, डॉक्टर राकिश जेन, दिलिप सिंगरावत, बदरीश छापणा भी मौजुद रहें। साथी फिल्म से जुड़े कलाकार नम्रीद कैरोला, संजे गुपना, पियस नेगी, पूरन थापा, अभिशिक मिंदोला, गोपाल सोरे, गोपाल थापा और विजय शर्मा आदि लोग भी मौजुद रहें। पिछले कुछ सालों में वह सारी चीजे भी खत्म होगी है। मुझे उमीद लगता है दो तिन साल में और अच्छी बढ़ गाएंगी, चौकी चोड़ी कलान वगरा काम कापी चलू रहा है। और उसके बाद शायद लोग बिजय शूट करने नहीं जाएंगे, जब उनको बहुत अच्छे सील्स की जरुरत होगी तो शायद उतरा खंडी आएंगे। समबा 365 के लिए देहरादून से किशोर रावत की रिपोर्ट